windows 365 ये बेसिकली है क्या? और आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्होंने ये सुना होगा Microsoft 365, लेकिन ये windows 365 है क्या? जैसे आपने विंडोज़ 8, विंडोज़ 10, विंडोज़ 11 सुना है, उस तरीके से जो है ये windows 365 है बट cloud में। और अगर आपको पता नहीं है कि ये cloud क्या होता है तो मैंने ऑलरेडी जो है इसके बारे में कंप्लीट एक वीडियो अपलोड किया है, cloud क्या होता है और कितने टाइप के cloud है, तो प्लीज़ जो है आप उस वीडियो को ज़रूर से देख लेना, तो आपको ये वीडियो जो है अच्छे से अंडरस्टैंड हो जाएगा। और मैं आपको अभी थोड़ा सा आसान भाषा में जो है समझा देता हूँ कि ये windows 365 है क्या। देखिए, जैसे एग्जांपल मान लो आपका जो पुराना laptop है वहाँ पर जो है आप हाई एंड एप्लीकेशंस को इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं, ओके, तो उस टाइम पर आपके पास एक ही ऑप्शन रहता है, दूसरा कंप्यूटर या laptop बाय कर लो, राइट। अब जैसे एग्जांपल मान लो आप एक ऐसे शॉप पर गए हो जहाँ पर आपको कंप्यूटर बाय करना है, वहाँ पर जाने के बाद जो है आपने laptop पूरा सेलेक्ट कर लिया, वहाँ पर जो आपने laptop बाय किया है वो आप लेके नहीं आएंगे, वो आप स्टोर पर ही छोड़ के आएंगे और उसको जो है आप डायरेक्टली फुल पेमेंट नहीं करेंगे, मंथली बेस पर जो है आप उनको पेमेंट कर देंगे। आपको अंडरस्टैंड करवाने के लिए मैंने ये एग्जांपल दे दिया। ये जो स्टोर है ये एक्चुअली माइक्रोसॉफ्ट का डेटा सेंटर है। तो आपको यहाँ पर डाउट होता होगा कि आपने laptop जो है बाय किया लेकिन स्टोर पर छोड़कर आ गए, तो उसको आप कैसे एक्सेस करेंगे? कोई भी ब्राउजर से जो है आप उसको एक्सेस कर सकते हैं, चाहे आपके पास पुराना laptop हो या आपके पास पुराना टैबलेट हो, मोबाइल हो, उससे जो है आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। सिंपली आपके पास ब्राउज़र ओपन करना है, आपको एक लिंक दे दिया जाएगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो विंडोज़ है जो आपने बाय किया है स्टोर पर वो जो है यहाँ पर ओपन हो जाएगा। सो इसी तरीके से जो है ये वर्क करता है windows 365। आप उस कंप्यूटर पर जो भी चीज़ें ओपन करके रखेंगे आप उसको कभी भी एक्सेस करेंगे। जैसे मान लो कि आपने आज मॉर्निंग जो है उस पीसी को ओपन किया था और आपने जो भी टैब्स है वो ओपन रखे थे और आफ्टरनून जो है आपने उस पीसी को ओपन किया तो वो जो टैब्स है वो क्लोज नहीं हो जाएंगे, वो ऑटोमेटिकली जैसे आपने छोड़ दिया था वहाँ पर उसी तरीके से जो है वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और हाँ, यहाँ पर आपको उसको एक्सेस करने के लिए जो है इंटरनेट रहना बहुत ज़रूरी है, विदाउट इंटरनेट जो है आप उसको एक्सेस नहीं कर सकते हैं। सो यहाँ पर आप में से बहुत से लोग ये सोचते होंगे कि अगर हमारे पास laptop है तो हम उसको कहाँ पर भी लेके जा सकते हैं ना। यस, आप लेके जा सकते हैं, लेकिन जैसे मैंने आपको पहले बता दिया था कि अगर आप एकदम हाई एंड एप्लीकेशन इस्तेमाल करना चाहते हैं या हाई एंड गेमिंग खेलना चाहते हैं, लेकिन अगर आपके laptop पर वो सपोर्ट नहीं कर रहा है तो यहाँ पर आप सिंपली जो है उस स्टोर वाले को जो है कॉल करके अपना जो रैम है जो है वो आप इंक्रीज़ कर सकते हैं। अगर आपको स्टोरेज ज़्यादा चाहिए तो वो जो स्टोरेज है वो आप ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपका प्रोसेसर आपको अच्छा चाहिए तो आप प्रोसेसर जो है इंक्रीज़ कर सकते हैं। ये सब जो मैंने आपको बता दिया पूरा इंक्रीज़ करने का, कॉल करने की ज़रूरत नहीं है। आप एक क्लिक से जो है यहाँ पर आपके डैशबोर्ड से अपने पीसी का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आप इंक्रीज़ कर सकते हैं। और आप सोचते होंगे कि हमारे laptop में तो नॉर्मल इंटरनेट कनेक्शन रहता है और हम फिर cloud में इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या स्पीड रहेगा? डेफिनेटली जो cloud में हमारा पीसी है वहाँ पर जो है टेन गीगाबिट पर सेकंड का इंटरनेट स्पीड जो है वहाँ पर अवेलेबल है। और क्या मतलब आपको कोई दिक्कत नहीं हो जाएगी, एकदम लोड होते रहेगा, स्लो होता रहेगा।
ऐसा कोई इशू नहीं है, आपको एकदम स्पीडली जो है डाउनलोडिंग एंड अपलोडिंग जो है ऑप्शन वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे हमारा पीसी जो है cloud पर है तो वहाँ पर जो है आपको अपडेट्स का वगैरह कोई भी इशू नहीं रहेगा, क्योंकि वहाँ पर आपको ट्वेंटी फोर इंटू सेवन जो है इंटरनेट रहेगा, राइट। तो जो भी उसके अपडेट्स है वो ऑटोमेटिकली अपडेट्स होते रहेंगे और सिक्योरिटी का भी जो है कोई भी इशू नहीं है वहाँ पर। यहाँ पर एक सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि इंडिया में जो है बहुत से जो स्टैंड अलोन यूजर्स है वो जो है क्रैक वर्जन का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर ये cloud बेस्ड पीसी है तो वहाँ पर जो है क्रैक वर्जन इंस्टॉल करना बहुत बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट को जो है पता चल जाएगा, राइट। सो बेसिकली ये जो windows 365 है ज़्यादातर जो है ऑफिस वालों को काम में आ जाएगा, क्योंकि वहाँ पर जो है क्रैक वर्जन का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। जब मैंने इसके बारे में सुना था तो मुझे तो बहुत एक्साइटमेंट हो रही थी इसके बारे में जानने के लिए, देखने के लिए, लेकिन इसका जो डाउन साइड मुझे लगा ये कि उसको मंथली पे करते रहना है। <laughs> ओके, सो ये इनका एक डाउन साइड है। और मुझे ये भी आइडिया नहीं है कि अगर आप फोटोशॉप वगैरह मतलब फोटो एडिटिंग वहाँ पर कर रहे हो, I don't know कि आपको वहाँ पर कैसे एक्सपीरियंस रहेगा। ओके, यहाँ पर तो आ, मतलब अच्छे अच्छे पीसी पर भी थोड़े एप्लीकेशन जो है लैग हो जाते हैं, लेकिन cloud पर रह के हम उसके ऊपर वर्क करना, क्योंकि वहाँ पर बारीकी से जो है चीज़ें देखी जाती है, राइट। लाइक फोटोशॉप में हो गया, इलस्ट्रेटर में हो गया, एकदम बारीकी से जो है चीज़ें देख, देखनी पड़ती है। I don't know कि उनका कैसा इसमें एक्सपीरियंस रहेगा। और बेसिकली जो है कंपनीज को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो जाएगा। जैसे एग्जांपल मान लो कोई भी एक ऐसा पर्सन है जो नॉर्मल काम करता है और उसका जो है नॉर्मल स्पेसिफिकेशन काफ़ी है laptop का। अब जैसे मान लो कि ये पर्सन निकल गया तो और नेक्स्ट एक ऐसा पर्सन आ गया जो एकदम हाई एंड वर्क करता है, तो उसके लिए फिर नया हाई एंड वाला पीसी बाय करना है, ऐसा कोई मतलब झंझट नहीं रहेगा। मतलब वो नॉर्मल पीसी से जो है वो हाई एंड काम कर सकता है, मतलब हाई एंड पीसी जो है वो बाय कर सकता है, जैसे windows 365। कंपनीज के लिए जो है ये बेसिकली बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। सो यही था बेसिकली इस वीडियो में। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लग गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना, और अगर ये किसी को हेल्प होता है तो उनके साथ में शेयर भी ज़रूर कर देना। ओके, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लेना यार। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए गुड बाय।